हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आप आज तेईस सितंबर है तो आज आपको पता है कि ITI का एग्ज़ाम है, तो प्लीज़ मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को ज़रूर देख कर जाइएगा, क्योंकि हंड्रेड परसेंट चांस है कि इसमें से कुछ ना कुछ ज़रूर फंसेगा। तो इसी के साथ स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study for ITI में। अगर आप हमारे Channel पर नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और Channel पर नए हैं तो Channel को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। और अगर आपने हमारा अभी तक टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, उसमें जाकर आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए अब हम अपना वीडियो शुरू करते हैं और हमारा पहला क्वेश्चन है आज का, कौन सा अयस्क एल्यूमिनियम का निष्कर्षण है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है बॉक्साइट। एल्यूमिनियम का निष्कर्षण है बॉक्साइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस अयस्क से सीसा धातु उत्पन्न होती है? तो आपको कल ही बताया था, मैंने एक वीडियो बनाया था, उसको भी आप लोग जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि इन्हीं दो Modal Paper में अपलोड किया हूँ। इन्हीं दो Modal Paper से ज़रूर कुछ ना कुछ फंसने वाला है। ठीक, चलिए इसका जो किस अयस्क से सीसा धातु उत्पन्न होती है तो वो है गैलेना। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, पावर ट्रां-, पावर ट्रांसमिशन में वर्टिकल बेल्ट ड्राइव का इस्तेमाल क्यों नहीं करना चाहिए? जिसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है गुरुत्वाकर्षण खिंचाव और फिसलन के कारण। ठीक, ये ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, गुरुत्वाकर्षण खिंचाव और फिसलन के कारण पावर ट्रांसमिशन में वर्टिकल बेल्ट ड्राइव का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रोलिक पंप में किस ऊर्जा को परिवर्तित किया जाता है? ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बार बार पूछता है, ये आज के एग्जाम में भी जरूर पूछेगा, इसको आप लोग ध्यान में रखिएगा। यांत्रिक ऊर्जा को हाइड्रोलिक ऊर्जा में बदलता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे चलते हैं। आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा। ये देखिए, ये Workshop Calculation का सा-, मतलब क्वेश्चन है, ये जरूर फंसेगा। प्रेशर की गणना करने के लिए किस सूत्र का उपयोग किया जाता है? तो वो है ऑप्शन बी, बल बटा क्षेत्रफल। इसको आप लोग याद रखिएगा, सूत्र वाले सवाल ज़्यादा पूछते हैं वर्कशॉप पे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस प्रकार के बियरिंग धातु में स्वयं से स्नेहक होते हैं? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है ऑप्शन बी, सिंटर्ड एलॉय। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी धातु संक्षारण प्रतिरोध की रक्षा करती है और कोटिंग पर तापमान भिन्नता के कारण दरार या छिलता नहीं है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है जस्ता। ये हंड्रेड परसेंट पूछेगा दोस्तों, इसलिए आप लोग प्लीज़ वीडियो को स्किप ना करिएगा और एंड, एंड तक जरूर देखिएगा। ठीक, और जब पेपर हो जाए तो कमेंट में बताइएगा कि पेपर कैसा रहा, क्या इसमें से कुछ फंसा है कि नहीं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे चलते हैं।
इस बियरिंग का नाम बताइए। ये देखिए, ये फिगर वाले क्वेश्चन है, इसको आप लोग जरूर देख जाइएगा। इस बियरिंग का नाम पूछ रहा है कौन सी बियरिंग है, तो इसका जो राइट आंसर है वो सॉलिड बियरिंग। सॉलिड बियरिंग इसका राइट आंसर है, सॉलिड बियरिंग है। अगर आपको ये चित्र दिखे तो सॉलिड बियरिंग में टिक कर दीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे चलते हैं। कीवे का अनुपात क्या है? कीवे का अनुपात क्या है? तो एक अनुपात सौ, ये कीवे का टेपर का अनुपात होता है, ठीक, इसको आप लोग याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस गेज का नाम क्या है? ये गेज आप लोग देख रहे हैं, इस गेज का नाम आपसे पूछा है, इस गेज का नाम क्या है? ये दरअसल प्लग गेज है, इसमें थ्रेड कटी हुई है इसलिए थ्रेड प्लग गेज है, ठीक। चलिए इसका राइट आंसर हो गया ऑप्शन बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये देखिए, ये क्वेश्चन बार बार पूछता है, एल्यूमिनियम धातु का रंग क्या है? तो इसका जो राइट आंसर है व्हाइटिश ये, ये कल के Modal Paper में मैंने करवाया था आपसे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे चलते हैं। ये देखिए, गियर का प्रकार क्या है? ये देख रहे हैं गियर, ये मीटर गियर है। कौन सा गियर है? Metre gear. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे चलते हैं। इस रिंच का नाम क्या है? ये आपसे रिंच दिया है, ये पूछा है इस रिंग का नाम क्या है, तो इसका जो नाम है वो है हुक रिंच, ठीक। आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा, ये हुक रिंच है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे चलते हैं। किस सामग्री को चार्ज करने के बाद लैपिंग प्लेट को धोना है? मतलब कि सामग्री को चार्ज करने के बाद लैपिंग प्लेट को धोना है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है मिट्टी का तेल। ये दोस्तों आप लोग पढ़ के जरूर जाइएगा इसको, ये हंड्रेड परसेंट दो Modal Paper मैंने अपलोड किया है, उसी में से जरूर आएगा, कुछ ना कुछ तो जरूर फंसेगा, आप पास हो जाएंगे, मेरी गारंटी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे चलते हैं। कौन से बियरिंग में लोडिंग बियरिंग अक्ष के समकोण होता है? तो वो है जनरल बियरिंग। तो जनरल बियरिंग इसका दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा, आप लोग याद रखिएगा और इसको पढ़ के जरूर जाइएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे चलते हैं। ये दोस्तों सब मुख्य मुख्य इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए, ठीक है ना, इसको एक बार नज़र में देख के जरूर जाइएगा। कम एफर्ट के साथ लोड को मूव करने के लिए किस शब्द का प्रयोग किया जाता है? तो ये न्यूमेटिक, ठीक, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए न्यूमेटिक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है आज का, क्लच का नाम क्या है? देख रहे हैं ऐसे बना है, शंकु टाइप का बना है ना, तो इसका नाम ही फिगर से स्पष्ट है, शंकु क्लच। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है शंकु क्लच, ठीक।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा शीतलक तेल पानी के साथ इमल्सिफाइड होता है? ये भी आप लोग ध्यान में रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है ना। कौन सा शीतलक तेल पानी के साथ इमल्सिफाइड होता है? अभी मेरा एक दोस्त है, कल पेपर दे के आया है, उसने बताया ये क्वेश्चन, और इसमें से भी मैंने जो करवाया है उसमें से कुछ ना कुछ जरूर फंसा था, तो आप लोग इसको देख के जाइए। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है सोल्यूबल ऑयल, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है आज का, दूरस्थ स्थान और ऑफसाइट के लिए किस क्रेन का उपयोग किया जाता है? दूरस्थ स्थान और ऑफसाइट के लिए किस क्रेन का उपयोग किया जाता है? तो वो है ट्रक माउंटेन क्रेन, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रोलिक क्रेन का उद्देश्य क्या है? तो भारी भार को उठाने या संचालन करने के लिए, ये भी मैंने कल आपको बताया था, ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक। इस क्रेन का नाम क्या है? ये आपसे पूछा है इस क्रेन का नाम क्या है, तो इसका जो नाम है वो है पिलर जिप क्रेन, ठीक। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, पिलर जिप क्रेन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भार को स्थानांतरित करने के लिए जिप क्रेन का उपयोग कैसे किया जाता है? तो उसका उपयोग किया जाता है स्थान क्षैतिज, ठीक, क्षैतिज का उपयोग किया जाता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे चलते हैं। टेम्परिंग प्रक्रिया में करते समय, टेम्परिंग प्रक्रिया करते समय एक धातु के टुकड़े को 250 डिग्री सेंटीग्रेड पर गर्म किया जाता है तो उस धातु का रंग क्या हो जाता है? इसको दोस्तों आप लोग याद रखना है, इसका रंग भूरा हो जाता है, ठीक। इसका बी ऑप्शन राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे चलते हैं। ऊष्मा उपचार की प्रक्रिया क्या है? ये बहुत लोगों से गलत होता है और ये आता भी इसका ऑप्शन चेंज कर देता है, लेकिन रहता यही है, ठीक। तो आप लोग याद रखेंगे, संरचना और गुणों को बदलने के लिए हीटिंग और कूलिंग की प्रक्रिया, ये इसकी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन ये देखिए Workshop Calculation का है, ये हमारे एग्जाम में भी पूछा गया था सात तारीख को। एसपी का विस्तृत रूप क्या है? ठीक, तो ये एसपी, एसपी क्या है? सेलिंग प्राइस है, विक्रय मूल्य। आपने पढ़ा होगा तो आपको मालूम होगा। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, विक्रय मूल्य, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे चलते हैं। आई को निरूपित करता है, ठीक, आई किसको निरूपित करता है? इंटरेस्ट को, ठीक। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, इंटरेस्ट को, ठीक ना। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आई ये Workshop Calculation का सबसे फेमस क्वेश्चन है, ये पूछ सकता है आज के एग्जाम में भी दोस्तों, तो आपसे मेरा प्लीज़ रिक्वेस्ट है कि इसको देख कर जरूर जाइएगा, ठीक ना। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की आगे चलते हैं। ये देखिए, ये पूछ रहा है साधारण ब्याज क्या होगा?
यदि रुपीस इतने की धनराशि रुपीस पंद्रह हज़ार छः सौ बन जाती है, जिसमें दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है, सीधे पंद्रह हज़ार छः सौ लिख के और बारह हज़ार माइनस कर देना है। तो आप जब माइनस करेंगे तो यह आएगा छत्तीस सौ। तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक, चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन के आगे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, घर्षण बल पर कौन सा निर्भर करता है? घर्षण बल पर कौन सा निर्भर करता है? तो ये हमारे को मतलब एग्जाम में आया था, संपर्क सरफेस, ये आप लोग याद रखिएगा, इसका ऑप्शन बी राइट आंसर होगा, संपर्क सरफेस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्नेहन को बनाए रखने के लिए के द्वारा एक मशीन की दक्षता का कारण बनता है। मतलब स्नेहन को बनाए रखने के लिए के द्वारा एक मशीन की दक्षता क्या होती है, बढ़ जाती है। ठीक, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि घर्षण गुणांक, ये देखिए, यदि घर्षण गुणांक point zero one two five है तो किसी वस्तु का भार, भार दिया है आपको थर्टी के जी के बल द्वारा स्थानांतरित किया जा सकता है। अब ये देखिए, इस, इसका सिंपल सा वो है, फंडा है कि आप थर्टी को ऊपर लिखिए और point zero one two five को नीचे लिखिए और दशमलव बढ़ा देंगे तो वन टू थ्री फोर दशमलव ऊपर आ जाएगा। अब आप एक सौ पच्चीस में इसको भाग देंगे तो आपका आंसर आ जाएगा चौबीस सौ के जी। ठीक, चलिए तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी चौबीस सौ के जी। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे चलते हैं। आयताकार पिंड के गुरुत्व का केंद्र क्या है? ठीक, दो आयताकार पिंड के गुरुत्व का केंद्र, ये देखिए ये भी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके और इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, इसके विकर्ण के चौराहे के बिंदु पर ये आयताकार पिंड का गुरुत्व केंद्र होता है। ठीक, विकर्ण के चौराहे के बिंदु पर, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे चलते हैं। चक्र का सबसे बड़ा चाप को क्या कहा जाता है? ये कल के मतलब जो पेपर हुआ है अभी बाईस तारीख को, उसमें भी पूछा गया था। इसका राइट आंसर हो जाएगा व्यास। आप लोग गलत मत कीजिएगा, डायमीटर। ठीक, व्यास। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे चलते हैं। कौन सा प्राधिकरण दरों की अनुसूची को प्रकाशित करता है? ये, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका सीधा सीधा आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सरकारी विभाग। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कच्चे लोहे में कौन सी अशुद्धता इसे कठोर और भंगुर बनाती है? तो कच्चे लोहे में जो कौन सी अशुद्धता है जो इसे मतलब कठोर और भंगुर बनाती है वो है सल्फर। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये देखिए ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पुस्तिका का नाम क्या है जिसमें विभिन्न दरों का संकेत दिया जाता है? इसका आप लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, या तो लगाते हैं मूल्य सूचनांक लगा देते हैं, क्योंकि इसमें इंग्लिश में लिखा है प्राइस टैग ना, तो आपको इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है मूल्य सूची, आप लोग लगा के आइएगा, ये भी एग्जाम में पूछा गया है। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, और उम्मीद करते हैं कि आप ये वीडियो ज़रूर देख रहे होंगे और इसको पूरा देख के ही जाइएगा, क्योंकि ये आपके एग्जाम के मद्देनज़र बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आपको हमारी वीडियो अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और Channel पर नए हैं तो Channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन के नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा, ताकि मैं इस और आगे वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। और जिनका एग्जाम अभी नहीं हुआ है वो कृपया जा करके हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर लें, और वहाँ पे मैंने सारे मटेरियल स्टडी मटेरियल डाल दिया है, आप लोग उसको पढ़ सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय भारत, जय हिंद।